Good morning students, welcome to my youtube channel mathematics with Avigal स्वागत है students आपका मेरी चैनल पर आज हम करेंगे integral का question काफ़ी टाइम से कर रहे हैं वैसे तो हम integral का question बट आज भी हम integral का question ही करेंगे ये थोड़ा सा typical question है ठीके? typical तो क्या? मतलब समझने में तो easy है समझ में आ जाएगा आपको बस देखने में थोड़ा सा typical है solution में लेंदी नहीं है बट देखने में typical लग रहा है question क्यों आपको question देखो किस तरह का दिया है? आपको integrate करना है x cos inverse x upon में under root में दे दिया 1 minus x square ठीके? थोड़ा से देखने में बिल्कुल typical लग रहा है but question easy है ध्यान से देखो कैसे solve करना है? x के respect में यहां करना है आपको integration तो कैसे करेंगे इसका integration? देखो cos inverse x को t मान लो मान लो एक बार students let cos inverse x is equal to t बहुत जल्दी question solve होगा ध्यान से देखते जाओ now differentiation करना है cos inverse x का students differentiation क्या होता है? minus 1 upon under root में 1 minus x square clear? cos inverse का कर दिया बच्चा x x का dx हो गया is equal to t का अपना dt हो गया clear? solve strength यहां से 1 upon under root में 1 minus x square into dx is equal to क्या आगया? आपका minus dt अरे minus से दों तरफ multiply कर दो तो यहां तो minus minus plus हो गया यहां आपका minus i का यहां अब इसकी value put कर दो यहां इसको आप क्या लिख सकते हो? integration of x cos inverse x dx upon में यह वाला term लिख रही हूं ठीक है? upon में तो है नहीं यह अल टम dx upon 1 minus x square किसके equal है? minus dt के? integration में इसकी जगे तो अपना आगया minus dt बच्चा x cos inverse x तो cos inverse x की जगे आप लिख दोगे t तो strength लिख देते हैं t भी लिख दिया cos inverse x की जगे बच्चा अपना x x की जगे क्या लिख है? ध्यान से समझ न क्या माना है आपने यहां? cos inverse x is equal to t माना है न? cos inverse x is equal to t माना है न? cos inverse है इसको इस साइड भीजतो तो क्या हो जाएगा? x is equal to inverse है यहां जाके क्या हो जाएगा? cos और आपका t एज़ टी x की value क्या आगई? cos t यहां x की जगे cos t लिख दो बस यह multiply में है angle में सीफ अपने है t यह clear? देखो इससे confused नहों हो इसलिए t को आगे लिख लेते हैं minus है न? minus को भी आगे ले लो minus 1 अपना integration से भाहर गया constant है integration से भाहर लिख लिए t into आपका आगया cos t और अपना d t अब students आपको याद आना चाहिए मेरा previous lecture जो मैंने आपको पढ़ाया था पहले मैंने आपको बताया था कि integration by parts दो function दे देता है आपको दो function अगर आपको दे देता है multiply में और कहता है उसे integrate कर दो तो क्या formula होता था? याद है हम x के लिए पढ़ते थे आज हमारा variable t है यहाँ पर तो हम t के लिए पढ़ लेंगे लिखतो students पहले x के लिए लेते हैं क्योंकि हमें याद x के लिए ही है तो क्या होता था? first function और ये कोई second function है दोनों x के function है multiply में दे दिये हैं तो integration का formula होता था first को रखो second function को integrate कर दो minus, integration क्या होता था? first function को differentiate कर दो second function को integrate कर दो फिर complete का integration तो आज अपना है क्या strength? variable x की ज़िए t है इस तो बिल्कुल भी tension लेनी नहीं है तो अपना यहाँ t है न तो यहाँ t, यहाँ t, यहाँ t, यहाँ t complete में अपन कुल में लाकर x की ज़िए t use करने वाले बात यहाँ जो important है वो है कि किस function को first माने और किस function को second माने ऐसे ही क्या हम अपनी मर्जी से इसे first या फिर इसे first function मान सकते हैं? यह से second function इसको माने या इसको माने कैसे decide करें क्या अपनी मर्दी से मान सकते है students अपनी मर्दी से नहीं मान सकते कुछ न कुछ तो है उसकी वज़े से हम नहीं मान सकते वो है क्या कारण है कि हम ऐसा नहीं कर सकते कि किसी को भी अपनी मर्दी से first ये second function क्यों नहीं मान सकते तो उसका कारण आपको मिल जाएगा मेरे previous lecture में लिंक आपको उस lecture का इस lecture के description box में मिलने वाला है उस lecture का जो link है इस video के description box में आपको मिल जाएगा वहाँ से समझ लेना कारण ठीक है कारण तो वहाँ से समझ लोगे बट आज हमने decide भी तो करना है तो देखो students, याद होगा आपको अगर वो lecture लिया है तो मैंने आपको कुछ बताया था, I late, ऐसा कुछ बताया था कि I का मतलब inverse, L मतलब logarithm, A मतलब algebra, T मतलब tignometry, E मतलब exponential इसकी साहिता से, इसकी help से हम decide करते हैं students कि किसे हमने first मानना है और किसे second है जड़ा देखने students, आद अपना क्या है T, T, यानि कि algebra, यानि कि ये रा second है आपका cos T, यानि कि cos, यानि कि trigonometry, sin, cos, tan, cos, cos, trigonometry functions है so trigonometry आपका होगे अब आप लोग समझ रहे होगे कि पहले कौन सा आ रहा है, algebra है, trigonometry, पहले algebra आ रहा है so first है मानना है, second है मानना है, पहले algebra हा रहा है तो first है ये बाद मारा रहा है, second होगे algebra में क्या क्या आता है, trigonometry में क्या आता है, inverse में क्या आता है ये सब चीज़े आपको मिलने वाली है, previous lecture में जिसका link में आपको description box में देने वाली है, clear वहां से आप लोग समझ सकते हैं, अच्छे से, मास्ट्रिंस हमने x के लिए बताया था, आज अपना variable t है, तो बिल्कुल आप x के बारे में पढ़ोगे ना, उसे t के बारे में सोस्ते दाना, ठीके, क्या फरक पढ़ता है, x ले लो variable t ले लो, y ले लो, z ले लो, कुल मिला के आपने आने चाहिए concept समझ में की, कैसे हम चीजों को solve कर रहे हैं, तो यहां first किसको मनना है, algebra को यानि कि t को, trigonometry को second मनना है, so course को second, first और second का decision हो चुका है, formula भी आ चुका है, integral कर देते हैं, minus बनता आपको बाहर चली रहा है, अब लगा लिए bracket, अब देखो इसका integration, first function को रखो, यानि कि t को रखो, second function को intrigate, यानि कि cost t का integration, ठीके, x की देखे हमें t यूज करना है, ठीके, minus, integration या आपका bracket, first function को differentiate करना है x के respect में, तो first function आपका है क्या t, तो यहाँ x नहीं लेकर क्या लेना है t, तो आपका क्या हो जाएगा, d by dt आपको करना है t का, तो फिर integrate करना है second function को, यानि कि cost को, ठीके, और फिर complete का आपका integration, clear, now, minus उनको as it is, चली रहा है, t as it is, अब आता है अपना cost t का integration, क्या याद है आप लोगों को, formula, मैंने आपको पहले ही बता दिया था, cost t का integration क्या होता है था, students, sin t, याद होगा आप लोगों को students, नहीं है, तो please, पहले formulas याद कर लीजिए, मेरे integral की playlist में आपको सारे formulas मिलने माले हैं, वहाँ से याद कर सकते हो, ठीके, cost t का क्या होगा, अपना sin t, minus integral, t का differentiation क्या हो चुका है, students, t के respect में 1, कैसे होता है, students, क्या याद है, मैंने आपको बताय हुआ है, x के लिए याद है, students, मैंने आपको x के लिए बताया था, देखो, x की power n का, तो हम सभी जाते हैं, differentiation formula, n x की power n minus 1, बट जब n की जगे 1 दे दे, x की power 1 का पूछे, तो कैसे करते थे, n की जगे 1 लिखके, तो 1 into x की power 1 minus 1, 1 minus 1, 0, so x की power 0 की value 1 होती है, तो 1 into 1 की आगे, आपका 1, यानि की x की power 1 को x के respect में differentiate करोगे, तो value 1 आती है, यहां क्या है, t की power 1 को, t की power 1, students, कुछ नहीं लिखा होता है, understood होती है power 1, clear, t की power 1 को t के respect में differentiate कर रहे हो, यहां और यहां, कुछ फर्ख दिख रहे हैं क्या, सिर्फ x का फर्ख है, और कोई फर्ख नहीं है, clear, तो जब x के लिए समझ चुके हो, तो क्या t के लिए नहीं समझ पा रहे है, x की power 1 का, x के respect में differentiation क्या हुता है, 1, इसका मतलब, t की power 1 का, t के respect में differentiation क्या होता है, है वह अगर यहांद दे तो कि यहार की वन को आपने डिफ्रazzi TE已经 करूना है आपको ड़ेjust in the दोगे डोगे पी दे दोगे कुछ भी दे दोगे तरहुत नहीं है वेल्लु चेंद है अनुच चेंज करने से अरे value तो सही मी रहने वाली है समझ आया कैसे value 1 होती है अरे याद करने के लिए तो आप ऐसे भी कर सकते हो यह है क्या dx upon dx ही तो है इस तरह से याद कर लो कि dx से dx cancel हो चुका है value 1 आ गई बट हकीकत में cancel होता नहीं reality में cancel होता नहीं है because d by dx तो एक differential operator है जो आपने इस वाले x पर लगाया हुआ है यह d by dx तो एक differential operator हो गया जो इस x पर लगाया हुआ है आपने ठीके कुल मिला के ऐसे नहीं करते कोई भी चीज ऐसे करती नहीं है यह एक operator है आप ऐसे नहीं काट सकते ठीके बस याद तो हम कर सकते हैं इस तरह से हमें पता तो है किस सरे से वैल्यू वन आती थीख है इसका अपना वैल्यू वन होच्चुका है कोई टीके अभी करा साइन टी और फिर आपको एक कंप्लीट वाला डी ती को कंप्लीट को इंट्रीगेट करना है क्या चुका है माइनस वन टी साइन टी माइनस ठीक है वन इंटू साइन टी साइन टी हो चुका है तो साइन टी का integration क्या होता है students याद है माइनस को स्टी मैंने आपको पहले ही बता दिये थे सारे formula इसी लिए बार बार यूज आते हैं ब्रैकिट बन और प्लस constant of integration सी ठीक है नाव सॉल कर लेते हैं यह माइनस को अंदर भेज दें चलो बाद में भेज देंगे पहले यहाँ टी साइन टी यह सॉल कर लो माइनस माइनस प्लस और आपका कोस्टी प्लस constant of integration सी अब टी की वैल्लू रख दो टी इस इकल टू क्या माना हुआ है कॉस current कि जगे लीख दो पॉस इन्वर्स एक्स क्या सब्सका माइनस मैं टी की जगे हम लिखे रहे हैं को सी ठीक है क्या लिख outra हैं को सॉंभ्स एक से एक pale t-शक्ते कि यहाँ एंगल में, देखो, cos inverse x तक आ गया, clear, मतलब एक trigonometry function के angle में inverse trigonometry function आ गया, ठीके, sin inverse x, cos inverse x, यह सब क्या होते हैं, inverse trigonometry function, और sin x, cos x, यह सब क्या होते हैं, trigonometry function, ठीके, so, इस ट्रेंज क्या चुका है, अपना plus, cos, t की value रख देनी है, अपनी क्या है, cos inverse x, cos inverse x, ठीके, bracket बंद, plus constant of integration आपका c, चाहो तो minus को अंदर बेज़ दो, दोनों तरफ minus आ जाएगा, यहां भी minus आ जाएगा, यहां भी minus आ जाएगा, चाहो ऐसे ही रहेंदो, कुछ भी कर सकते हो, ठीके, लिख लो, चाहो तो क्या जाएगा, minus cos inverse x, sin cos inverse x, और यहां भी क्या हो चुका है, plus minus, minus, क्या जाना है आपका, cos, bracket में, cos inverse x, plus constant of integration c, यहां चुका है आपका answer, ठीके, चाहो तो यहां भी छोड़ सकते हो, और यहां भी छोड़ सकते हो, clear, अगर कोई query हो, इस lecture में, कहीं भी किसी भी step में कोई problem आ रही हो, तो comment box में पूछ ली जेगा, ठीके, और नहीं आ रही, तो एक बाग खुद solve करके देखो, और फिर दुबारे वीडियो को देखना, और notice करना, कि आप से कहा problem आ रही थी solve करने में, ठीके, और अगर आप से solve हो जाता है, तो students बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जैसे जैसे practice करोगे, आप से question solve होने लग जाएंगे, ठीके, इंट्रीकल बिलकुँँ थोड़ा सा typical पड़ता है, topic, क्योंकि first time पड़ते हैं 12 class में, इसलिए थोड़ा सा typical पड़ता है, बड़ practice करोगे, तो clear होता जाएंगी चीज़े, ठीके, सब चीज़े clear होंगे, सब concept समझ आने लगेंगे धीरे धीरे, practice करते जाओ, ठीके, so students thank you, thank you so much, मिलते हैं next lecture में, कुछ और intrigal के questions के साथ,